अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, I hope आप सब अच्छे से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपकी साइंस टीचर हूँ। तो आज हम पढ़ेंगे living and non living things. तो ये जो थिंग्स होती है हमारे आसपास, उनको डिवाइड किया गया है टू टाइप्स में। एक तो लिविंग थिंग्स, दूसरा नॉन लिविंग थिंग्स। ठीक है, तो ये लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स क्या होता है, इनको हम अलग अलग पढ़ेंगे। लिविंग थिंग्स जो होती है ये वो चीज़ें होती है जो जानदार चीज़ें होती है, जिनमें जान होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल हम इंसान, पेड़ पौधे, परिंदे, जानवर, ये सारे लिविंग थिंग्स है। और नॉन लिविंग थिंग्स होती है बेजान चीज़ें, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल जो कार है, फ़ैन है, टेबल, चेयर, ये क्या है, नॉन लिविंग थिंग्स। तो पहले हम लिविंग थिंग्स के बारे में पढ़ेंगे। लिविंग थिंग्स जो होती है, जो जानदार चीज़ें होती है, वो ब्रीथ करते हैं, वो सांस लेते हैं, वो खाते हैं, वो ग्रो करते हैं, मतलब वो बढ़ते हैं, वो मूवमेंट करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, वो फील कर सकते हैं, वो महसूस कर सकते हैं, और जो लिविंग थिंग्स होते हैं वो रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। ठीक है, हाँ, तो पहला हम पढ़ेंगे लिविंग थिंग्स जो है वो मूवमेंट करते हैं, मतलब लिविंग थिंग्स जो जानदार चीज़ें होती है वो एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं। फॉर एग्जांपल हम इंसान या जो जानवर होते हैं ये भी वॉक करते हैं, ठीक है, ये सारे क्या है, ये है लिविंग थिंग्स जो मूवमेंट करते हैं, जो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। या आप देख सकते हैं फिशेस जो होती है ये स्विम करते हैं, ये तैरते हैं पानी में, एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं। या जो बर्ड्स होते हैं ये क्या करते हैं, ये फ्लाई करते हैं, ये उड़ते हैं और चले जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह। ठीक है, उसके बाद है living things need air to breathe. और ये जो लिविंग थिंग्स होते हैं, ये जो जानदार चीज़ें होते हैं, ये सांस लेते हैं। ठीक है, चाहे एनिमल्स हो, चाहे इंसेक्ट्स हो, चाहे बर्ड्स हो, ये सारे क्या है, इनको हवा की ज़रूरत पड़ती है सांस लेने के लिए। और जो एनिमल्स होते हैं they breathe through their lungs, ठीक है। और जो एनिमल्स पानी में रहते हैं they breathe through their gills. आया समझ? हाँ। और जो लिविंग थिंग्स होते हैं उनको खाने की ज़रूरत पड़ती है, पानी पीने की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। वो खाते हैं, वो पीते हैं, वो दूध पीते हैं, वो पानी पीते हैं। जैसे हम इंसान, हम दूध भी पीते हैं, पानी भी पीते हैं, जूस एटसेट्रा। या जो जानवर होते हैं वो भी खाते पीते हैं, कुछ जानवर दूसरे जानवरों का गोश्त खाते हैं या कुछ जानवर प्लांट्स खाते हैं, ठीक है। ऐसे ही जो बर्ड्स होते हैं वो कुछ बर्ड्स इंसेक्ट्स खाते हैं, कुछ बर्ड्स ग्रेन्स खाते हैं। तो लिविंग थिंग्स खाते पीते हैं।
ऐसे ही जो प्लांट्स होते हैं ये भी अपना खाना खुद बनाते हैं लीव्स में, ठीक है। और खाना बनाने के लिए इनको चाहिए होता है एक तो वाटर, दूसरा सनलाइट। उसके बाद लिविंग थिंग्स ग्रो। अब ये जो लिविंग थिंग्स होते हैं ये ग्रो भी करते हैं, मतलब ये बढ़ते हैं। यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हो छोटा बच्चा, फिर ये थोड़ा बढ़ गया है, उसके बाद ये एक यंग बॉय बन गया है। ऐसे ही ये जो लिविंग थिंग्स होते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हाइट में भी बढ़ते हैं, इनका वेट वज़न भी बढ़ता है, ठीक है। और ये जो लिविंग थिंग्स होते हैं ये फील कर सकते हैं, ये महसूस कर सकते हैं। या ये जो टच मी नॉट प्लांट है, मिमोसा प्लांट है, अगर हम इसके लीव्स को टच करेंगे तो ये जो लीव्स है, इसके लीव्स जो है वो फील कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए जो है प्लांट्स भी फील करते हैं। उसके बाद जो लिविंग थिंग्स है they produce their young ones. Living things जो जानदार चीज़ें होती है they can produce their young ones, ठीक है। यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हैं, कुत्ते के बच्चे को हम पपीज़ बोलते हैं या कैट के बच्चे को हम किटन्स बोलते हैं, ठीक है। तो अब हमने पढ़ा जो लिविंग थिंग्स है वो ब्रीथ कर सकते हैं, सांस लेते हैं। जो लिविंग थिंग्स है वो ग्रो करते हैं, मतलब बढ़ते हैं। जो लिविंग थिंग्स है वो मूव करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं। जो लिविंग थिंग्स है वो फील कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। जो लिविंग थिंग्स है they can produce their young ones. लेकिन जो नॉन लिविंग थिंग्स है, जो बेजान चीज़ें हैं, वो ना तो वो एक जगह से दूसरी जगह खुद चले जाते हैं, ठीक है। जब तक ना हम उनको लेंगे एक जगह से दूसरी जगह, वो खुद नहीं चले जाते हैं। ये जो नॉन लिविंग थिंग्स है, बेजान चीज़ें हैं, ये ग्रो भी नहीं करते हैं, मतलब इनकी कोई ग्रोथ नहीं होती है, ये जैसे होते हैं ये वैसे रहते हैं। और ये जो नॉन लिविंग थिंग्स है ना ये खाते हैं ना ये पीते हैं, ठीक है। बेजान चीज़ें जो है ना ये खाते हैं ना ये पीते हैं, इनको खाने पीने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और जो नॉन लिविंग थिंग्स है ये रिप्रोड्यूस नहीं करते हैं, दे डू नॉट रिप्रोड्यूस, ठीक है। लेकिन ये जो नॉन लिविंग थिंग्स है इनको टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है। एक तो है man made non living things, मतलब वो चीज़ें जिनको किसी इंसान ने बनाया उनको बोलते हैं man made non living things. For example books है, टॉयज़ है, ये क्या है, man made non living things. और दूसरा है नेचुरल नॉन लिविंग थिंग्स, मतलब जो नॉन लिविंग है, जो बेजान है, लेकिन उनको अल्लाह ताला ने बनाया है, उनको बोलते हैं natural non living thing. For example rivers है, माउंटेन्स है, ये क्या है, नेचुरल नॉन लिविंग थिंग्स, ठीक है बेटा। तो इसी के साथ जो हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया। ओके, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।